हेलो गाइस, तो इस LAST PART में ग्रैंडपा मैरिज के लिए मना कर देते हैं और कहते हैं जियाओमी जैसी लड़की हमारे ये फैमिली में मैरिज नहीं कर सकती। नेक्स्ट सीन में जियाओमी गुस्से में अपने घर जाती है और वो ग्रैंडपा पर गुस्सा कर रही थी कि वो खुद को समझते क्या हैं। तो उसकी मॉम पूछती है क्या हुआ, क्या तुम्हें हाउचन ने बुली किया? अगर ऐसा है तो मैं उसे अच्छा खासा सबक सिखाऊंगी। जियाओमी मना करते हुए कहती है कि ऐसी बात नहीं है, उसके ग्रैंडफादर हमारे मैरिज के लिए एग्री नहीं हो रहे हैं क्योंकि मेरे बदले उस फूल ने वहाँ मैरिज की। उसकी मॉम कहती है उदास मत हो, अगर तुम्हें वेल्दी फैमिली में मैरिज करना है तो ये सब कुछ झेलना पड़ेगा, अगर इस वजह से काम नहीं बनता है तो कोई और रास्ता ढूंढ लेंगे। जियामी कहती है क्या मैं इतनी खराब हूँ, बचपन से ही मुझे यंग मास्टर्स परस्यू करना चाहते थे पर मैं कभी उस ओल्ड मैन जैसे जिद्दी पर्सन से नहीं मिली। तभी उसके डैड आकर उसे थप्पड़ मारते हैं और उस पर गुस्सा कर रहे थे कि तुम एक लड़की होकर रात भर घर क्यों नहीं आ रही थी, तुम कितनी सेमलेस हो गई हो। तो मॉम डैड पर गुस्सा करती है कि ये तुम क्या कर रहे हो, अगर तुमने फिर से मेरे डॉटर को हिट किया तो मैं तुम्हारे साथ फाइट करूंगी। और ये सीन यहाँ कट हो जाता है। नेक्स्ट सीन में जियामी की मॉम उसे समझा रही थी कि तुम अपने डैड पर गुस्सा मत करना, वो ये सब जो कर रहे हैं वो तुम्हारे अच्छे के लिए कर रहे हैं। तुम रात में घर नहीं आई थी, तुम बहुत थक गई होगी ना, तुम कितने रातों से घर नहीं आई हो, तुम्हें पता है मैं कितनी वरीड थी। तो वो बताती है कि मैं इन दिनों हाउशन के साथ थी और कहती है मुझे बस वेल्दी फैमिली में मैरिज करना है। मॉम कहती है पर तुम्हारे डैड तो तुम्हारी हाउचन से मैरिज करवाने के लिए डिसएग्री हैं। तो वो उसे डैड से मैरिज की बात करके उन्हें मनाने के लिए कहती है। उसके बाद मॉम डैड से मैरिज की बात कर रही थी और उन्हें पता चल गया है कि जाओचन हेल्दी है, वो कोई सिक वगैरह नहीं है। तो मॉम कहती है फर्स्ट यंग लेडी की पोजीशन को तो जोलू कब्जा करके बैठी है, पर अभी भी सेकंड यंग लेडी की पोजीशन खाली है, हमें सियामी की मैरिज कर देना चाहिए। तो डैड गुस्सा करते हैं कि तुम पागल हो गई हो क्या, तुम्हें भी उस यंग लेडी की पोजीशन पसंद है, और भूलो मत कि तुम लोगों ने ही जोएलू को ये फैमिली में मैरिज करने के लिए फोर्स किया था। वो कहती है अगर कोई वेल्दी फैमिली मैरिज के लिए एग्री नहीं हुआ तो क्या हम उसकी मैरिज एक पुअर मैन से करवा देंगे? तो डैड कहते हैं तुम चाहे कुछ भी कह लो पर मैं उस हाउचन से अपनी डॉटर की मैरिज के लिए कभी एग्री नहीं होऊंगा। मॉम कहती है मुझे समझ जाना चाहिए था कि वो जाओचन बस प्रिटेंड कर रहा है अनहेल्दी होने का, अगर मुझे पता होता तो ये अपॉर्चुनिटी कभी जाने नहीं देती और उस अबंडन जोएलू को उनकी फैमिली में कभी नहीं भेजती। तो डैड उस पर गुस्सा करते हैं कि तुम ये फैमिली के बारे में वरीड होना बंद कर दो। और सीन यही कट हो जाता है। नेक्स्ट सीन में ग्रैंडपा हाउचन से बात कर रहे थे कि जाओचन को क्या हुआ है, अब तो जोएलू भी वापस आ गई है और मैं उसे लिन फैमिली में वापस भी नहीं भेज रहा हूँ, पर वो अभी भी जियांग के बारे में क्यों सोच रहा है? तो वो कहता है आप ये मुझसे क्यों पूछ रहे हैं, मैं बिग ब्रदर नहीं हूँ, और वैसे भी वो अपना सारा काम घर से ही करते हैं, पूरा दिन भर घर में रहते हैं, घर से बाहर नहीं निकलते। ग्रैंडपा कहते हैं आज आफ्टरनून को एक पार्टनर के साथ इम्पोर्टेंट मीटिंग है तो तुम वहाँ उनसे मिलने चले जाना। हाउचन कहता है आप इतने इम्पोर्टेंट मीटिंग के लिए मुझे भेज रहे हो, अगर मुझसे कुछ गड़बड़ हो गई तो ब्रदर मुझे मार डालेंगे। तो ग्रैंडपा गुस्सा करते हैं कि मुझे पता था कि तुम कुछ नहीं कर सकते।
इसलिए तुम्हारी कंपनी हाउचन को दे दिया और तुम्हें हर मंथ एक फिक्स सैलरी दे रहा हूँ। अब जाओ और अपने ब्रदर को ढूंढो और उसे मीटिंग पर जाने के लिए कहो। तो मन में ग्रैंडपा पर गुस्सा करता है और वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में वो जाओचन के पास जाता है और उसे मीटिंग पर जाने के लिए कहता है। तो वह मना करते हुए कहता है कि मुझे नहीं लगता कि उस कंपनी के लोग अच्छे हैं, इसलिए उनके साथ कॉपरेशन करने जाने की भी कोई जरूरत नहीं है। हाउचन सोचता है कि अच्छा है तुम गिव अप कर लो, इसके बाद शायद ग्रैंडपा मुझे ऊपर उठने देंगे और कहता है अगर तुम वहाँ नहीं जाना चाहते तो मैं ग्रैंडपा को जाकर रिपोर्ट कर देता हूँ। उसके बाद हाउचन ग्रैंडपा के पास जाता है और कहता है कि आपने जैसा कहा था मैंने वैसा ही किया, पर ब्रदर ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया और मस्का लगाने लगता है कि आप मेरे साथ भी प्रॉपर्टी शेयर कर लीजिए। ग्रैंडपा कहते हैं तो तुम क्या कर लोगे, एक डील करने के लिए कह रहा हूँ वो तो तुमसे हो नहीं रहा है। तो वो कहता है इसमें मेरी कोई मदद कर सकता है। ग्रैंडपा उस पर गुस्सा करते हैं कि अगर तुम लीन फैमिली की डॉटर को ये फैमिली में लाना चाहते हो तो मैं इसके लिए कभी एग्री नहीं होऊंगा। हाउचन कहता है ब्रदर ने एक फूल गर्ल से मैरिज कर लिया, इससे बेटर तो वो है, वो कम से कम ये फैमिली की केयर तो करेगी। पर ग्रैंडपा साफ साफ कह देते हैं कि अगर तुम उस लीन फैमिली की डॉटर को ये फैमिली में लेकर आए तो मैं तुम्हें ये फैमिली से बाहर निकाल दूंगा। नेक्स्ट सीन में जाओचन मना करने के बाद भी वो मीटिंग पर गया था और वहाँ पर अपने बिजनेस पार्टनर का वेट कर रहा था। थोड़ी देर बाद उसका बिजनेस पार्टनर आती है और वो कोई और नहीं बल्कि जुएलू ही होती है। जाओचन कहता है तो तुम मेरी बिजनेस पार्टनर हो, तो फिर तुम जियांग होने का प्रिटेंड क्यों कर रही थी? जुएलू कहती है मैं तुम्हें क्लियर कर देती हूँ कि मैं जियांग नहीं हूँ और ना ही कभी वो पर्सन थी जिसे तुम ढूंढ रहे थे। मेरा नाम लिन जुएलू है। जाओचन सोचता है इसका मतलब ये जियांग नहीं है, मैं कुछ ज्यादा ही सोच रहा था और कहता है अगर तुम मेरी पार्टनर हो तो हमें हैप्पीली कॉपरेट कर लेना चाहिए। तो वो कहती है मैं आज तुमसे इसलिए बात करने आई हूँ क्योंकि हमारे प्रोजेक्ट में कुछ प्रॉब्लम हो गया है। इस प्रोजेक्ट का जो इंचार्ज था उसने सडनली गिव अप कर लिया, तो अब हमें क्या करना चाहिए? तो जाओचन सोचता है ये तो अपने कैरेक्टर को लेकर लॉयल है और पूछता है मुझे तुमसे ये कंफर्म करना था कि क्या तुम सच में सेंक्सी ग्रुप की चेयरमैन हो? ये सुनते ही वो गुस्सा हो जाती है और कहती है तुम्हें क्या लगता है मैं तुमसे झूठ क्यों बोलूंगी, मुझे क्या फायदा होगा झूठ बोलकर, तुमने फिर से मेरी आइडेंटिटी पर डाउट किया तो मैं यहाँ से चलती हूँ कहकर वहाँ से जा रही थी। तो जाओचन उसे रोकता है और कहता है मुझे पता है कि हम दोनों के बीच में बहुत सारे मैटर्स हैं जो अभी सॉल्व नहीं हुए हैं, पर तुम मुझे ऐसे छोड़कर नहीं जा सकती। जब लास्ट टाइम तुम डिसअपियर हो गई थी तो मैंने तुम्हें बहुत मिस किया और ऐसा लगा था कि मैं जी नहीं पाऊंगा। ज्वेलू कहती है मैं एक ऐसे पर्सन को चूज करना चाहती हूँ जो मुझे चीट ना करे और बिट्रे ना करे। तो वो कहता है तो फिर तुम फूल बनने की प्रिटेंड क्यों कर रही थी? ज्वेलू कहती है तुम भी तो फिजिकली और मेंटली डिसेबल होने का प्रिटेंड कर रहे थे और मुझे पता है कि हमारी मैरिज हमारी मर्जी से नहीं हुई थी। जाओचन कहता है पर तुम अभी भी मेरी वाइफ हो, पर मैंने कभी ऑफिशियली तुम्हें प्रपोज नहीं किया कहकर उसे प्रपोज करता है और कहता है मुझे एक चांस दे दो, मैं लाइफ टाइम तुम्हारी प्रोटेक्ट करूंगा। तो ज्वेलू हाँ कहती है और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये ड्रामा खत्म हो जाता है। मिलते हैं एक न्यू ड्रामा में।